Hello friends, welcome to you on my YouTube channel let's learn and grow together. आज मैंने fraction लिए हैं जिसके न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों डिफरेंट है। इसको हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो हम कैसे सॉल्व करते हैं ऐसे क्वेश्चन को? तो हमें क्या करना है कि ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ये जो डिनोमिनेटर को हमें इक्वल लाना होता है। अगर किसी भी fraction का डिनोमिनेटर अगर दो तीन fraction दिए हुए हों, अगर हमने डिनोमिनेटर हमने इक्वल कर दिया तो हम इजीली उसको इंक्रीजिंग या decreasing order में हम लिख सकते हैं। तो ये जो fraction दिया हुआ है डिफरेंट न्यूमरेटर का, उसको हम इक्वल हम कैसे लाएँगे? तो उसके लिए हमारा स्टेप क्या है कि सबसे पहले हम एलसीएम लेते हैं। एलसीएम जो भी डिनोमिनेटर है उसका हम एलसीएम लेंगे 18, 36, 45, 60 का हम एलसीएम लेंगे। सो टू लिखेंगे, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा thirty six, forty five as it is रहेगा क्योंकि टू से डिविजिबल नहीं है। थर्टी टू ज़ा सिक्सटी, ये टू से जाएगा again two nine as it is रहेगा, नाइन टू ज़ा eighteen, forty five as it is रहेगा, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, अगेन थ्री से जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा nine, forty five as it is, sorry forty five three से डिविजिबल है फिफ्टीन से, है ना, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव एंड फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री से जाएगा one one and five three ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव, अगेन फाइव से जाएगा वन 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 वन। सो इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, मैंने एक एलसीएम का मैं वीडियो बनाई हूँ, अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वो वीडियो आप जाकर देखें, उसमें काफी आपको हेल्प मिलेगी। सो ये जो भी है उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, two into two into three into three into five, ये सबका मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स फाइव ज़ा वन एटी। सो हमारा एलसीएम वन एटी आ गया। हम्म तो ये हमारा सेवेंटीन बाई एट हम fraction है। हमारा टोटल कितने fraction है, हमने टोटल फोर fractions लिए, seventeen by eighteen, thirty one by thirty six, forty three by forty five and last one fifty nine by sixty. ठीक है, सो हम लोगों ने एलसीएम निकाला है वन एटी। सो क्या करना है कि हम एटीन को किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि वह वन एटी हो जाए। तो 18 को हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे सो 180 हो जाएगा। मीन्स हम 10 हम एक्स्ट्रा वर्क कर रहे हैं कोई fraction का, सो ये सेम नंबर से हम न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करेंगे। हम्म सो eighty into ten one eighty and seventeen into ten one seventy हो जाएगा। सिमिलरली here हमारा एलसीएम वन एटी है, मीन्स थर्टी सिक्स को आप किस नंबर से मल्टीप्लाई करो कि आपको 180 आ जाए। तो 36 को हम 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन एटी आएगा। तो सेम फाइव हम न्यूमरेटर से में भी मल्टीप्लाई करेंगे। So thirty one thirty one five से क्या होगा? वन फिफ्टी फाइव होता है। अगेन सेम ये फोर्टी फाइव को हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि वन एटी आ जाए। So forty four forty five into four करेंगे तो वो वन एटी आएगा। सेम फोर हम न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करते हैं। So forty three into four क्या होगा? Four three twelve two carry one, four four sixteen plus one seventeen. Again sixty में हम किससे मल्टीप्लाई करें कि वन एटी आ, सो थ्री से करेंगे, सिक्सटी थ्री से वन एटी, सो थ्री न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करेंगे। बिकॉज हाँ, सो फिफ्टी नाइन थ्री से क्या होगा, नाइन थ्री से twenty seven, seven carry two and five three से fifteen, fifteen plus two seventeen. So हमारा one seventy by one eighty आ गया, one fifty five by one eighty आ गया, one seventy two by one eighty है, one seventy seven by one eighty है। हमें इसमें असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। असेंडिंग मीन्स क्या, स्मॉल टू बिग। तो यहाँ पे स्मॉल नंबर कौन सा है, one fifty five by one eighty. किस fraction का है, thirty one by thirty six का है, सबसे स्मॉल है। उसके बाद वन फिफ्टी फाइव से बिग कौन सा है, वन फिफ्टी फाइव से बिग है वन सेवेंटी, सेवनटीन बाई एटी। उसके बाद कौन सा है, one seventy two, forty three, forty three by forty five. फिर one seventy seven by one eighty सबसे ग्रेटर है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फिफ्टी नाइन बाई सिक्सटी हो जाएगा। सो, अगर किसी fraction का डिनोमिनेटर अगर इक्वल है सो हम इजीली उसको इंक्रीजिंग या decreasing order में लिख सकते हैं, डिपेंड्स ऑन न्यूमरेटर वैल्यू, है ना। जिस न्यूमरेटर की वैल्यू कम है उस fraction की वैल्यू कम होगी, जिस न्यूमरेटर की वैल्यू ज्यादा है उस fraction की वैल्यू ज्यादा होगी, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो। So thank you for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.